नमस्कार दोस्तों मैं आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल टार्गेट बितैसके में दोस्तों आज हम SSE CHSL 2 जुलाई 2019 का आफ्टरनूट सिफ्ट में जो कुश्चन पूछा गया था टाइमी स्पीड का उसका हम इजी सोलूशन देखेंगे चलिए स् कुश्चन कह रहा है कि जो अमित है उसने A से B तक की एक पॉइंट ये A है ये पॉइंट मैंने माना B है अमित ने A से B तक की जो दूरी है वो 80 किलोमीटर परावर की स्पीड से तै करी उसकी जो एवरेज स्पीड है वो 80 किलोमीटर प्रतिगंटे की है और उसने क्या करा है कि 75 परसेंट जितनी दूरी जो ये A से B तक थी उसका 75 परसेंट 75 परसेंट का मतलब कितना होता है 75 परसेंट 3 वाइ 4 मतलब जो टोटल डिस्टेंस है उसका 3 वाइ 4 तो उसने क्या करा है 2 3rd of the time कितना समय लिया है उसने 2 3rd of the time मतलब जितना वो टोटल समय लेता था उससे 2 3rd time में वो 75 परसेंट डिस्टेंस कवर करता है तो वो कह रहा है कि rest of the constant speed of x km पर आवर तो जो rest दूरी है जो सेज दूरी है वो कितने km पर आवर की speed से वो तै करेगा तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि मान लिया मैंने कि उसको total जो time लगा है a से b तक वो कितना लगा है मैंने total time मान लिया कि यहां से यहां तक इसको कितना लगा है 3 तीन गंटे लगा है तीन गंटे लगा है तो यहां पर मैंने 3 मान अब अगर तीन गंटे उसको लगा है a से b तक तो उसने total कितनी distance कवर की होगी 80 multiply total distance क्या जाएगी मेरी 80 multiply 3 तो यह कितना हो जाएगा 240 कितना आएगा 240 यह मेरा आया 240 unit क्योंकि यह मैंना माना है तीन यूनिट माना था तीन गंटे यूनिट तो यह मेरा यूनिट में आएगा ठीक है तो यह कितना हो गया 240 तो मेरी total distance कितनी हो गई 240 यूनिट हो गई मेरी total distance अब यह देखो मुझे पूंचा कितना है मुझे वन थर्ड डिस्टेंस जो उसने मुझे कितनी डिस्टेंस निकाल ली है 3, 4, 75% तो उसने तैकर ली है मुझे 6, 25% distance निकाल ली है तो 240 का जो 25% होगा वो कितना आएगा 240 का 25% ही distance, 6 distance बची होई है और उसको मुझे कितने घंटे में तैकर ना है देखो total था मेरा 3 घंटे टाइम था तो उसने 75% distance तैकर निकाल ली है 2 थर्ड टाइम मतलब अगर मैं 3 घंटे का 2 थर्ड निकालूं तो कितना आएगा मेरा 2 घंटे आएगा तो उसने 75% जो distance कवर की उसको तै करने में उसको लगी 2 घंटे तो अब जो 6 25 है तो उसका समय कितना बचा एक घंटे ही बचा तो मुझे total distance upon total time कितना बचा 1 तो 1 से अगर मैं divide करूंगा तो यह मेरी क्या आएगी यह मेरी speed आएगी यह क्या आएगी मेरी speed आएगी तो जब मैं इसको काटूंगा तो कितना आएगा 60 तो यही इसका सही answer हो जाएगा 60 इसका सही अंसर हो जाएगा दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और सस्क्राइब जरूर करें थेंक यू